नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। हम पढ़ रहे हैं all in one nursing series, जिसमें कि हम पढ़ रहे हैं ऑल अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQ, जो कि होपफुली आपकी अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन बिना समय गंवाए। आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस प्रकार से हैं। Question number one, the mother of a child with haemophilia, haemophilia जो है उसके साथ एक बच्चा है, ask the nurse which over the counter medication is suitable for her child joint discomfort. The nurse should tell the mother to purchase. Option A है aspirin, option B naproxen, option C acetaminophen, option D है एडविल मीन्स आइब्यूप्रोफेन। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन समझ में आ गया? तो क्वेश्चन ये बता रहा है आपको कि एक जो है, एक मदर जो है एक नर्स से क्वेश्चन पूछ रही है जो कि हीमोफीलिया का है कि इसके जो जॉइंट में जो पेन हो रहा है उसके लिए इसको मैं कौन सी दवाई दूं। ठीक है, तो अब नर्स उसको जो है वो क्या बताएगी कि आप कौन सी दवाई जो है उसके लिए परचेज करो। क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो क्या आप ये कहोगे कि आप एस्प्रिन लो बच्चे को दो, या फिर नेप्रोक्सिन दो, या एसिटामिनोफेन दो, या फिर आइब्यूप्रोफेन दो। ठीक है, हीमोफीलिया के लिए जो है ऑप्शन डी, वेलकम आपका ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। जय श्री राम। देखो आइब्यूप्रोफेन जो कि पेन के लिए मोस्टली हम काम में लेते हैं, एक ये एनसेड है, non steroid anti inflammatory disease के लिए जो ड्रग्स काम में लेते हैं उनको हम कहते हैं एनसेड्स। ठीक है, एसिटामिनोफेन जिसको कि हम जो है अदर भाषा में जानते हैं क्या, पीसीएम मीन्स ये क्या है, पैरासीटामोल है। ठीक है, जो कि क्या है, एंटीपायरेटिक है। क्या है, एंटीपायरेटिक है, साथ में क्या है ये एनाल्जेसिक्स है। अच्छा, नेप्रोक्सिन भी एक एनसेड है, और एस्प्रिन जो है वो भी क्या है, एक एनसेड है।
नेप्रोक्सिन जो है वो भी क्या है, एक एनसेड है। तो आप जो है वो क्या ड्रग इस पे देने वाले हैं, पेशेंट हीमोफीलिया का है। राइट आंसर जो है आपका डी सही नहीं है। राइट आंसर जो है आपका सी जो है, सॉरी डी जो है वो सही नहीं है। क्यों? क्योंकि पेशेंट जो है वो ऑलरेडी जो है हीमोफीलिया का है, वहाँ पर जो है ब्लीडिंग जो है वो होती रहेगी। तो श्योर सी बात है अगर आप और अगर ऊपर से जो है ब्लड थिनर अगर एजेंट देंगे, एसिटाइल सैलिसाइलिक एसिड जो कि ड्रग होती है अपनी क्या, एस्प्रिन, ठीक है, तो श्योर सी बात है कि और ब्लीडिंग जो है वो देखने को मिलेगी, और जो ब्लीडिंग है वो देखने को मिलेगी। इसका मतलब एस्प्रिन जो है वो तो यहाँ पर जो है वो नहीं देंगे, क्या होगी, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होगी। एस्प्रिन तो श्योरली है क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। चलिए अब हम बात करते हैं क्या नेप्रोक्सिन की, ठीक है। तो नेप्रोक्सिन देखो किसमें आती है, कि एनसेड में आती है और ये भी एनसेड में आती है। तो श्योर सी बात है कि एनसेड्स जो हैं वो क्या करती हैं, पीटी आईएनआर जो होता है उसको इंक्रीज करती है, ठीक है। पीटी आईएनआर जो है वो इंक्रीज करती हैं और पेशेंट जो है वो ऑलरेडी हीमोफीलिया का है, इसका मतलब ये दोनों ड्रग भी जो हैं वो क्या हैं, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। ये ड्रग जो हैं वो भी हम नहीं देंगे। हम उसको दे सकते हैं पेन के रूप में क्या, पीसीएम, पैरासीटामोल, जो कि क्या है, एंटीपायरेटिक ड्रग है, साथ में क्या है, एनाल्जेसिक का भी काम ये करती है, ठीक है। तो ये ड्रग जो है उसके लिए सेफ रहेगी। तो एक नर्स जो है उसको ये एडवाइस करेगी कि आप जो है पीसीएम टैबलेट जो है वो बच्चे को दीजिए, क्योंकि हीमोफीलिया पेशेंट के लिए ये ड्रग जो है वो सेफ रहेगी, ठीक है। तो इसीलिए इसका राइट आंसर जो है वो जाएगा आपका क्या, option C. The nurse is assessing a multigravida, ठीक है, आंसर देते रहो, देखते हैं कितने सही होते हैं, ठीक है। The nurse is assessing a multigravida, एक मल्टीग्रेविडा एक वुमन है, नर्स उसको असेस कर रही है। सिक्सटी वीक ऑफ गेस्टेशन, उसका गेस्टेशन जो पीरियड है वो थर्टी सिक्स वीक का है। For the symptoms of the pregnancy induced hypertension, और वो कौन सा है उसको, प्री एक्लेम्सिया, ठीक है, प्री एक्लेम्सिया उसको है, ठीक है। The nurse should give priority to assessing the client for, अब तो नर्स जो है वो किस चीज को असेस करने के लिए प्रायोरिटी देगी, नर्स जो है वो किस चीज को असेस करने के लिए प्रायोरिटी देगी। देखो प्रायोरिटी वाला क्वेश्चन है, नर्सिंग जो है एक्शन जो है उस पर क्वेश्चन है। क्या नर्स जो है वो एंकल एडिमा को प्रायोरिटी देगी, या रिफ्लेक्स जो कम हो गए हैं उनको प्रायोरिटी देगी, या फेशियल स्वेलिंग, या फिर पल्स डेफिसिट। कोई राइट आंसर बताएगा इसका? कोई इसका राइट आंसर हमें बताएगा कि इसका राइट आंसर क्या है? Option A ankle oedema.
चलो देखते हैं प्री एक्लेम्पसिया क्या है, पी आई एच है। पी आई एच बोले तो प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन है। क्या है? प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन है, जिसमें कि होता क्या है कि अगर बीपी जो है वो 20 वीक के बाद, 20 वीक के बाद, ठीक है, जो है वो बढ़ता है, ठीक है, कंसेक्यूटिवली दो बार जो है वो कम से कम जो है वो रीडिंग में बढ़ा हुआ आना चाहिए। कितना? 140 बाई 90 एम एम एच जी से ज़्यादा। कितना? 90 एम एम जो है 140 बाई 90 एम एम से ज़्यादा जो है वो क्या होना चाहिए, बढ़ा हुआ होना चाहिए। इसके क्लासिकल सिम्टम देखो तीन होते हैं, ठीक है, जहाँ पे जो है वो आपको क्या है एडिमा देखने को मिलता है, हाइपरटेंशन देखने को मिलता है और क्या प्रोटीन यूरिया देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? प्रोटीन यूरिया जो है वो भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये तीन क्लासिकल सिम्टम होते हैं। जब यही बीपी जो है अबोव 160 जो है, ठीक है, 140 और 160 जो है उसके ऊपर चला जाए, साथ में सीजर्स अगर आने लग जाएं, साथ में अगर सीजर आने लग जाएं तो वो कंडीशन हम कहलाती है क्या? एक्लेम्पसिया। क्या कहलाती है? एक्लेम्पसिया, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन का जो टाइप है प्री एक्लेम्पसिया, वो एक्लेम्पसिया में कन्वर्ट ना हो उसके लिए एक ड्रग चलाते हैं जो कि इसमें क्या है प्रेगनेंसी में सेफेस्ट ड्रग आती है, ठीक है, वो क्या है? मैग्नीशियम सल्फेट। क्या देते हैं? मैग्नीशियम सल्फेट जो है वो दी जाती है। अगर बाई चांस अगर आपसे अगर डेफिनेटिव मैनेजमेंट अगर पूछे, प्री एक्लेम्पसिया का पूछ ले, चाहे आपको एक्लेम्पसिया का पूछ ले, डेफिनेटिव नर्सिंग में, अ, डेफिनेटिव अगर मैनेजमेंट अगर पूछ ले तो वो होता है क्या? Termination of the pregnancy irrespective of the gestation age, ठीक है। गेस्टेशन एज जो है चाहे कितनी भी हुई होगी, ठीक है, चाहे कितनी ही वीक की अभी प्रेगनेंसी होगी, आपको क्या करना है, प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर देना है, ठीक है। चलिए ये तो बात हो गई है। अब देखो हम पढ़ रहे हैं प्री एक्लेम्पसिया में प्रायोरिटी जो है वो किसको देगी। देखो मैंने कहा एडिमा होगा, बट एडिमा जो है वो कहाँ देखने को मिलता है, ओनली प्री एक्लेम्पसिया की बात हो रही है, ठीक है। प्री एक्लेम्पसिया में एडिमा जो है वो मोस्टली जो है वो एंकल एडिमा देखने को मिलता है, ठीक है। और एडिमा जो है जब एक्लेम्पसिया नहीं होता है तब भी थोड़ा बहुत ड्यूरिंग प्रेगनेंसी देखने को मिलता है, ठीक है, क्योंकि वीनस फ्लो जो है वो कम होता है, क्योंकि कंप्रेशन जो है वो होता है, इन्फीरियर वेना के बाद जो है वो थोड़ी कंप्रेस रहती है, इस वजह से जो है वो नॉर्मल कंडीशन में भी जब प्री एक्लेम्पसिया ना हो तब भी एडिमा जो है वो लेग स्वेलिंग जो है वो देखने को मिल सकती है। Diminish leg reflex, leg reflex जो है वो हमेशा मोस्टली क्या है कि प्री एक्लेम्पसिया में देखने को नहीं मिलते, लेकिन अगर प्री एक्लेम्पसिया के लिए ट्रीटमेंट के लिए अगर आपने मैग्नीशियम सल्फेट अगर उसको दिया है, अगर आपने मैग्नीशियम सल्फेट दिया है और अगर मैग्नीशियम की अगर टॉक्सिसिटी अगर हो गई है, मैग्नीशियम की क्या हो गई है, टॉक्सिसिटी, और इसका लेवल जो है वो 10 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से अगर ज़्यादा हो गया है तो वो कहलाती है मैग्नीशियम टॉक्सिसिटी। और उसका जो है वो अर्लीस्ट साइन देखने को मिलता है क्या कि डीप टेंडन रिफ्लेक्स जो है वो एब्सेंट हो जाता है, कि रिफ्लेक्स जो है नी जर्क रिफ्लेक्स जो है वो आपको डिमिनिश देखने को मिलता है। इसका मतलब ये भी प्रीक्लेम्सिया में जो है वो देखने को नहीं मिलता है, ठीक है, फर्स्ट भी नहीं मिल रहा था। ऑप्शन सी की बात करें फेशियल स्वेलिंग, कि स्वेलिंग जो है जो कि एंकल से स्टार्ट हुई थी, लेग से स्टार्ट हुई थी, बढ़ते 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 कहाँ तक देखने को मिल रही है, फेशियल स्वेलिंग पे आ गई है। इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है, इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है। इसका मतलब ये है कि ये प्रायोरिटी पे वो असेस करेगी, ठीक है, लेकिन क्या यही राइट आंसर है? ठीक है, ऑप्शन डी भी देख लेते हैं। पल्स डेफिसिट क्या देखने को मिलता है प्री एक्लेम्पसिया में? पल्स डेफिसिट का मतलब ये है कि जो है क्या बोलते हैं कि पल्स जो है, पेडल पल्स जो है वो आपको फील ही नहीं हो रही है, पेडल पल्स जो है वो आपको फील नहीं हो रही है, फिर वीक जो है वो हो रही है। ऐसा जो है मोस्टली प्रीक्लेम्पसिया में देखने को नहीं मिलता है। हाँ, अगर बाई चांस अगर प्लास्टर कास्ट अगर अप्लाई किया हो, ठीक है, और बहुत टाइटली अगर अप्लाई कर दिया हो तो तब जो है वो देखने को मिल सकता है। इसका मतलब ये ऑप्शन भी इसका राइट नहीं है। इसका मतलब ऑप्शन सी राइट है कि जो है कभी भी प्रीक्लेम्पसिया में जो है फेशियल स्वेलिंग देखने को नहीं मिलती है, मोस्टली वो जो है लेग्स तक ही सीमित रहती है, एंकल तक ही सीमित रहती है, ठीक है, एंकल जो है वहीं तक ही ये सीमित रहती है। इसका मतलब अगर फेशियल स्वेलिंग अगर देखने को मिल रही है तो उस पेशेंट को प्रायोरिटी पे असेस करना है। इसका मतलब वहां पर जो प्रीक्लेम्पसिया जो है वो सीवियरिटी की तरफ बढ़ता जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब श्योर सी ये है कि जो है सीवियरिटी की तरफ वो जो है इंक्रीज होता जा रहा है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, adolescent with the borderline personality, ठीक है, एक एडोलेसेंट है जो कि बॉर्डर लाइन पर्सनालिटी का है, hospitalise with the suicidal ideation and self mutilation, जो कि सुसाइडल की वजह से और साथ में खुद को हानि पहुंचाने की वजह से हॉस्पिटल में एडमिट हुआ है। Which goal is both therapeutic and realistic for this client, तो इस पेशेंट के लिए आप थेराप्यूटिक और रियलिस्टिक गोल क्या डिसाइड करेंगे? The client will remain in her room when feeling overwhelmed by the sadness, कि जब भी पेशेंट में सैडनेस आए तो वो अपने रूम में रहे। क्यों? अरे अपने वो रूम में रहेगा क्योंकि पेशेंट जो है वो बॉर्डर लाइन पर्सनालिटी का है, और बॉर्डर लाइन पर्सनालिटी का मतलब ये है कि जब भी वो मोस्टली क्या है कि इमोशनली अनस्टेबल होता है। बॉर्डर का मतलब देखो ये होता है, ये इंडिया है, ये अपना पाकिस्तान है, ठीक है। और बॉर्डर का मतलब ये है कि थोड़ा सा इधर हुआ तो थोड़ा सा इधर, थोड़ा सा इधर हुआ, अगर आपने एक पैर इधर रखा तो आप इधर। इसका मतलब ये है कि मोस्टली इमोशनली जो है वो अनस्टेबल देखने को मिलता है, मोस्टली क्या है अग्रेशन देखने को मिलता है। अगर हल्का सा अगर स्टिमुलस, ठीक है, अगर आपने हल्का सा पैर बाहर निकाला तो आप पाकिस्तान पहुंच जाएंगे, उसी बाउंड्री पे अगर आप हल्का सा पैर जो है उल्टा रखा तो आप इंडिया में रहेंगे। तो वो ऐसा ही समझा रहा हूं मैं कि बॉर्डर लाइन पर्सनालिटी में क्या होता है कि एक हल्का सा जो स्टिमुलस है वो पेशेंट में सैडनेस या फिर अग्रेशन कोज करता है, ठीक है, या तो सैडनेस कोज करता है या फिर अग्रेशन, एक माइनर स्टिमुलस भी, ठीक है। क्या होता है कि एक माइनर जो स्टिमुलस होता है, ठीक है, वो पेशेंट में क्या है मोस्टली अग्रेशन या फिर सैडनेस जो है वो कोज करता है, वो कहलाती है बॉर्डर लाइन पर्सनालिटी। वो कहलाती है क्या, बॉर्डर लाइन पर्सनालिटी। पेशेंट जो है मोस्टली क्या है कि इमोशनली अनस्टेबल होता है, ठीक है। इसका दूसरा नाम भी हम पढ़ते हैं पैसिव अग्रेसिव पर्सनालिटी डिसऑर्डर भी कहते हैं हम इसको। इसका सेकेंडरी जो नेम है वो है क्या, पैसिव अग्रेसिव पर्सनालिटी, ठीक है। तो देखो नर्स ये बता रही है कि जब भी वो सैड में जाएगा तो उसको रूम में बंद कर देंगे। अगर, अगर वो सैड में जाएगा, अगर आपने रूम में बंद कर दोगे तो उसको तो पास तो वो ज़्यादा मौका रहेगा सुसाइडल आइडिएशन के लिए, सुसाइडल आइडिएशन के लिए जो है ज़्यादा मौका रहेगा। तो ये जो है वो थेराप्यूटिक गोल नहीं है अपना, ठीक है, कि जब भी वो सैड हो तो उसको रूम में बंद कर दो, बिल्कुल भी नहीं, ये बिल्कुल इनकरेक्ट आंसर है, ठीक है, एलिमिनेट हो गया। Client will seek out a staff member to verbalize feeling of anger and sadness, ठीक है, कि पेशेंट जो है वो ये चाह रहा है कि जब भी उसमें अग्रेशन आए या सैडनेस आए तो वो अपनी फीलिंग जो है वो एक्सप्रेस कर पाए। क्या ये ऑप्शन थेराप्यूटिक है? थेराप्यूटिक लग रहा है। क्यों? क्योंकि देखो कि मोस्टली क्या है कि इमोशन जो है, इमोशनली जब आउटब्रस्ट होता है कोई पेशेंट, मीन्स एक्सेसिव सैडनेस में जाता है या फिर अग्रेशन में जाता है, तो अगर अपनी फीलिंग्स को अगर वो बता पाए किसी को, ठीक है, तो एक लाइट हेडनेस जो है वो महसूस होता है, एक लाइट हेडनेस जो है वो महसूस होता है, जिससे कि क्या है कि वो अपनी फीलिंग्स जो है वो दूसरों को बता पाता है, समझता है कि मुझे समझने वाला कोई तो है, ठीक है, मुझे समझने वाला कोई तो है, मैं अपनी फीलिंग्स किसी के साथ शेयर कर सकता हूं। तो साथ में क्या है कि यह डाइवर्जन का भी काम करता है, साथ में ये क्या है कि डाइवर्जन जो है उसका भी काम करता है कि उसकी फीलिंग्स जो हैं वो एक जो है स्टिमुलस जो है उससे दूसरे स्टिमुलस पे शिफ्ट हो जाती है। तो ये ऑप्शन जो है वो थेराप्यूटिक लग रहा है, बट आगे के दो ऑप्शन हम छोड़ नहीं सकते। The client will leave group activities to peace when feeling anxious, कि जब उसको जो है एंग्जियस जब वो फील हो तो जो है उसको ग्रुप एक्टिविटी लीव कर देनी चाहिए। क्यों कर देनी चाहिए? जब एंग्जियस फील हो तो उल्टा जो है ग्रुप एक्टिविटी में उसको पार्टिसिपेट करवाना चाहिए, ताकि ग्रुप के लोग जो हैं वो क्या कर रहे हो उन एक्टिविटी में जब वो इन्वॉल्व होगा तो उसका जो है माइंड जो है वो क्या होगा, डिस्ट्रैक्ट होगा, ठीक है, और वो जो फीलिंग्स हैं उसकी सबसाइड हो जाएगी। इसका मतलब ये ऑप्शन तो उल्टा दे रखा है, कट गया। ऑप्शन चार, the client will request medication when feeling loss of emotional control, ठीक है, कि पेशेंट जो है वो सीधा सीधा जो है वो क्या करे कि मेडिसिन जो है वो रिक्वेस्ट करे कि जब भी वो इमोशनल अनस्टेबल हो, ये थेराप्यूटिक नहीं है, ठीक है, ये रेस्पॉन्स जो है वो थेराप्यूटिक नहीं है कि आप जो है ओनली मेडिसिन के द्वारा इसको इमोशनली आप स्टेबल करने की कोशिश करें, ठीक है। और जब वो नर्स की बात हो रही है तो नर्स का जो थेराप्यूटिक होता है वो होता है थेराप्यूटिक एनपीआर, तो वो बता रहा है ऑप्शन बी, तो ऑप्शन बी यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच, the client with the angina, एक एंजाइना का पेशेंट है, has an order for the nitroglycerin ointment, उसको क्या है कि नाइट्रोग्लिसरीन का ऑइंटमेंट जो है वो ऑर्डर किया है। बिफोर अप्लाइंग द मेडिकेशन, अब ये मेडिसिन जो है वो अप्लाई करने से पहले द नर्स शुड, नर्स क्या करेगी, ठीक है, एक एंजाइना का पेशेंट है उसको नाइट्रोग्लिसरीन ऑइंटमेंट दिया है कि आप ये जो है अपने चेस्ट पे लगाइए जिससे कि आपको जो है पेन जो है वो रिलीफ रहेगा, ठीक है। तो अब जब ये मेडिसिन जब नर्स अप्लाई करेगी, ठीक है, तो उस समय नर्स क्या करेगी, remove the previously applied ointment, कि प्रीवियसली जो अप्लाइड ऑइंटमेंट था उसको वो क्या करेगी, रिमूव करेगी। Tell the client he will experience pain relief in the fifteen minute, ठीक है, कि जो है उसको आप ये बताओगे क्या फिफ्टीन मिनट में आपका पेन जो है वो क्या होगा, रिलीफ हो जाएगा। Apply the ointment to the previous application, जहां पे पहले लगाया हुआ है ऑइंटमेंट वहीं पे ही आप दोबारा लगा दो। Obtain both a radial and apical pulse, कि आपको लगाने से पहले ये चेक करना है कि रेडियल या एपिकल पल्स जो है वो चेक करनी है। देखो पहली बात तो ये कि ये जो ड्रग होती है नाइट्रोग्लिसरीन, चाहे आप इसको जो है सबलिंगुअली दें चाहे आप इसको ऑइंटमेंट के रूप में दें, इसका जो एक्शन है वो विद इन थ्री मिनट देखने को मिलता है। कितना? विद इन थ्री मिनट। ऑइंटमेंट के रूप में भी आपको जो है इसका असर जो है वो तीन मिनट में देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये जो है पल्स जो है उस पर इतना अल्ट्रेशन जो है वो शो नहीं करती है, ठीक है। हाँ, अगर यहाँ पे बीपी का अगर होता तो हम देखते, अगर यहाँ पे अगर बीपी का होता तो हम देखते, क्योंकि ये क्या करती है, हाइपोटेंशन कोज करती है, ठीक है। रिमूव प्रीवियसली, देखो इसमें क्या होती है कि नाइट्रोग्लिसरीन ऑइंटमेंट की कुछ खास बातें हैं कि जब भी आप लगाओगे तो ग्लविंग जो है वो पहनोगे, ठीक है, नहीं तो असर जो है, क्योंकि ऑइंटमेंट है स्किन पे लगना है, चाहे पेशेंट की स्किन, स्किन पे लगा चाहे आपकी स्किन पे लगा, लगा तो सही, इफेक्ट जो है वो ऐसा नहीं है कि पेशेंट में ही दिखाएगी आप में नहीं दिखाएगी। तो कभी भी जब लगाओगे तो ग्लव पहन के ये लगाना है। और साथ में क्या है कि जहां पर प्रीवियसली अप्लाई किया है उस एरिया को जो है कंप्लीटली ड्राई करना है। अगर आप वहीं पे, ऐसा नहीं है कि सेम जगह आप नहीं लगा सकते, लगा सकते हैं, बट जो लेयर जो बन गई है ऑइंटमेंट की वहां पर, उसको हमें क्या करना है, पहले सबसाइड करना है, तभी आप जब नेक्स्ट अप्लाई करेंगे तो उसका पूरा इफेक्ट जो है वो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है वो इसका क्या है, राइट आंसर है। 15 मिनट की बातें नहीं हो रही, जैसे मैं कह रहा हूं कि लगभग जो है 3 मिनट में इसका असर जो है वो देखने को मिल जाता है, इसका मतलब ये ऑप्शन तो कट गया। और पहले वाली जगह हम लगाते नहीं है क्योंकि हम जो है उसको हटा के और फिर लगाते हैं, ठीक है, ऑप्टेन, और ये जो है वो ऑप्शन ठीक नहीं है, इसका मतलब ऑप्शन जो है ए इसका राइट आंसर है, बिल्कुल इस बार आपका राइट आंसर है। Question number 6, the nurse is caring for a client who is unconscious. एक अनकॉन्शियस पेशेंट है, उसकी नर्स जो है वो केयर कर रही है, फॉलोइंग ए फॉल, जो कि गिर गया था। Which comment by the nurse will help the client become reorientated when regain consciousness. तो अब जो है नर्स का ऐसा कौन सा कमेंट जो पेशेंट को रीओरिएंट करेगा जब वो कॉन्शियसनेस में आएगा, मीन्स जब पेशेंट जागेगा अनकॉन्शियसनेस से, तो ऐसा कौन सा कमेंट एक नर्स करेगी जिससे कि उसका ओरिएंटेशन दोबारा से आ जाए। ऑप्शन ए आपसे कह रहा है I am your nurse, कि मैं आपकी नर्स हूं, and I will be taking care of you today, और मैं आपकी जो है केयर कर रही हूं आज। चलो जी, can you tell me your name, क्या आप मुझे अपना नाम बता सकते हैं। वेयर आर यू, और आप जो हैं कहाँ पर हैं। नर्स उल्टा जो है उसको पूछ रही है कि आप कहाँ पे हैं और आप अपना नाम बताओ। I know you are confused right now, मैं जानती हूँ कि आप जो है अभी कंफ्यूज्ड हो, but everything will be all right, but जो है सब कुछ ठीक हो जाएगा। क्या ये ऑप्शन ठीक है? You were in an accident, कि आपका एक्सीडेंट हुआ था। You, uh, you hurt your head, आपको सर पे चोट लगी थी। You are in the hospital, और आप हॉस्पिटल में हैं। कौन सा जो है वो इनमें से सेंटेंस जो है वो ठीक है जो कि एक नर्स को कहना चाहिए? ऑप्शन डी। तो क्या लॉक कर दिया जाए ऑप्शन डी?
चलो देखते हैं। मैं आपकी नर्स हूं और मैं आपकी केयर कर रही हूं। अरे आप तो पेशेंट जो है वो एकदम से नींद में उठा है और नर्स सामने से बोलती है कि मैं आपके नर्स हूं और आपकी केयर कर रही हूं। क्यों कर रही हूं? पेशेंट को बताना नहीं है क्या कि आप हॉस्पिटल में क्यों आए? नर्स सामने खड़ी खड़ी क्या कर रही है उसके? ठीक है, वो तो कहीं रास्ते में जा रहा होगा, उसको जो है सर पे चोट लगी थी, बेहोश हो गया, उसको कौन लाया, कहाँ आ गया, कौन से हॉस्पिटल में आ गया, और नर्स कर रही है कि मैं आपका जो है नर्स हूँ और मैं आपकी केयर कर रही हूँ। क्यों कर रही हो? पेशेंट को रीओरिएंट क्या ये सेंटेंस कर रहा है? बिल्कुल भी नहीं। Can you tell me your name and where are you, आप मुझे जो है अपना नाम बताओ। चलो नाम तो फिर, फिर भी अगर वो पूछ लेती, बट वेयर आर यू, आप कहाँ हो, ठीक है, आप कहाँ हो, वो तो अभी जो उसने आंख खोली है, तो ये प्रॉपर जो है ये भी ठीक नहीं है। I know you are confuse right now, कि मैं जानती हूँ कि आप कंफ्यूज हो लेकिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। हाँ सब कुछ तो ठीक हो ही गया है, तभी तो उसने आंखें खोली है, लेकिन क्या ये जो है वो अप्रोप्रिएट कमेंट है? बिल्कुल नहीं। ये है कि आप उसके साथ हुआ क्या था उसकी इंफॉर्मेशन दो और उसको बताओ कि आप कहाँ पे हो, उसकी कंडीशन क्या है, ठीक है। तो ये जो है वो ऑप्शन जो है थेराप्यूटिक है और राइट है, option D. A 6 year old is diagnosed with the Legg Calve Perthes disease. एक डिजीज आई है, इतनी लंबी चौड़ी है, Legg Calve Perthes disease. An important part of the child care include instructing the parent. ठीक है, तो इस डिजीज के लिए उस चाइल्ड की केयर के लिए, ठीक है, जो है पेरेंट को क्या इंस्ट्रक्ट करना है कि बच्चे से क्या नहीं करवाना है, क्या इंस्ट्रक्ट करना है। ऑप्शन ए कह रहा है आपसे to increase the amount of the dietary protein, कि आप जो है डाइटरी प्रोटीन जो है वो बढ़ा दीजिए, ठीक है। To prevent weight bearing on the affected leg, कि इसका अफेक्टेड जो लेग है उस पर वेट बियरिंग बिल्कुल भी नहीं करवाना है। About relaxation exercise to minimise pain in the shoulder, कि शोल्डर का जो पेन है उसको कम करने के लिए रिलैक्सेशन एक्सरसाइज जो है वो करवानी है। Option D about exercise to strengthen affected muscles, की जो अफेक्टेड मसल्स हैं उनको आपको जो है स्ट्रेंथन करने के लिए एक्सरसाइज करवानी है, बट कहाँ की नहीं बताया। इसका राइट आंसर क्या होगा? चलो कोई दिक्कत नहीं है। पर्थ कैल्व पर्थ, क्या लेग कैल्व पर्थ डिजीज, जिसको कि पर्थ डिजीज के नाम से भी सिंपली जो है वो जानते हैं। और ये क्या है कि ये हेड ऑफ ह्यूमर जो है, Head of femur plus acetabulum cavity, head of femur साथ में क्या एसिटाबुलम जो केविटी है, उन दोनों का जो जॉइंट जहां पर ये मिलते हैं, ठीक है, वहां का इन्फ्लामेशन है, वहां का क्या है, इन्फ्लामेशन है, ठीक है। और जो है इन्फ्लामेशन जो है वो मोस्टली क्या है कि ऑटो इम्यून देखने को मिलता है, ठीक है। तो वहां का जो इन्फ्लामेशन है, श्योर सी बात है कि अब देखो ये जो है पेल्विस जो है वहां पर इन्फ्लामेशन देखने को मिल रहा है, एसिटाबुलम केविटी में देखने को मिल रहा है। इसका मतलब हमें जो है ऐसी कोई एक्सरसाइज उससे नहीं करवानी है जो कि लेग को अफेक्ट करती हो, जो कि लेग जो है उसको अफेक्ट करती हो। इसका मतलब क्या शोल्डर वाला ऑप्शन जो है वो राइट होगा, क्योंकि ये डिजीज ही जो है वो एसिटाबुलम केविटी की है, हेड ऑफ फीमर की है, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। उसको क्या डाइटरी जो प्रोटीन है वो इंक्रीज करने की जरूरत है? नहीं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है कि आप जो है अफेक्टेड जो इसका लेग है, हो सकता है फॉर एग्जांपल राइट में अगर ये दिक्कत है, ठीक है, राइट अगर अफेक्टेड है तो श्योर सी बात है कि राइट पे वेट बियरिंग बिल्कुल भी नहीं करना है, राइट पे वेट बियरिंग जो है वो बिल्कुल भी नहीं करना है। तो पेरेंट को यह समझाना है कि बच्चे को जितना हो सके मैक्सिमम रेस्ट करवाना है और वेट बियरिंग खास करके अफेक्टेड लेग पे नहीं करवानी है। ऑप्शन बी इसका जो है क्या जाएगा, राइट आंसर, ठीक है। रही बात ऑप्शन डी गलत क्यों हो गया, क्योंकि एक्सरसाइज जो है वो हमें नहीं करवानी है, क्योंकि एक्सरसाइज करेंगे तो यहाँ पर जो इन्फ्लामेशन हो रहा है वो बढ़ेगा, यहाँ पर जो इन्फ्लामेशन है वो क्या होगा, बढ़ेगा, साथ में पेन जो है उसको और कोज होगा, तो इसीलिए ये आंसर जो है उसका राइट नहीं है। राइट आंसर क्या होगा, option B. The nurse is assessing an infant with the Hirschsprung disease. Hirschsprung disease जो है उसके साथ एक नर्स जो है उसको असेस कर रही है इन्फेंट को। The nurse can expect the infant to, तो नर्स जो है इन्फेंट को किस चीज के लिए असेस करेगी? Fixed plantar fixation equinus of the ankle, कि एंकल पे जो प्लांटर फिक्सेशन जो हुआ है जिसको कि हम इक्विनस कहते हैं, जो कि एक क्लब फुट का टाइप है, जो कि एक क्लब फुट का टाइप है, ठीक है, तो ये है बिल्कुल भी नहीं, ये तो देखो सरासर गलत है ऑप्शन ए तो, ठीक है, क्योंकि ये तो क्लब फुट का टाइप है। सोनोरस सील बार्क कफ, कि सोनोरस सील बार्क कफ, ठीक है, कि बार्किंग कफ जो है कुत्ते के भौंकने के जैसी जो है वो मोनोटोनस, सोनोरस का मतलब है कि मोनोटोनस जो है वो कफिंग अगर देखने को मिल रही है तो क्या ये हर्शस्प्रंग डिजीज का है? देखते हैं। स्ट्रॉबेरी टंग किसमें देखने को मिलती है, और एब्डोमिनल डिस्टेंशन क्या हर्शस्प्रंग डिजीज में देखने को मिल सकता है?
ऑप्शन डी डी, चलो ऑप्शन डी को लॉक कर दिया जाए। चलो लॉक कर दिया है। ये इसका क्या है, राइट आंसर है। ये इसका क्या है, राइट आंसर है, क्योंकि हर्शस्प्रंग जो डिजीज है इसको हम कहते हैं एगैंग्लियोनिक मेगा, मेगा कोलोन, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, एगैंग्लियोनिक मेगाकोलोन या फिर ओनली मेगाकोलोन के नाम से भी इसको हम जानते हैं। मोस्टली क्या होता है कि जो अपना रेक्टोसिग्मोइड जो पाउच होता है, कि अपना जो रेक्मो, रेक्टोसिग्मोइड जो पाउच होता है वहां पर क्या है कि गैंग्लियोनिक जो फाइबर हैं वो नहीं बनते हैं। फॉर एग्जाम्पल इतने पार्ट में जो है वो गैंग्लियोनिक फाइबर नहीं बने, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो क्या है कि पेरिस्टालसिस जो मूवमेंट जो है वो नहीं होता, स्टूल जो है वो आगे नहीं बढ़ पाता, तो इसके पीछे पीछे जो है वो स्टूल इकट्ठा होता रहता है, इसके पीछे पीछे जो है स्टूल क्या होता है, इकट्ठा होता रहता है, जिस वजह से एब्डोमिनल डिस्टेंशन देखने को मिलता है, जिस वजह से एब्डोमिनल डिस्टेंशन जो है वो देखने को मिलता है और पेशेंट जो है वो मेकोनियम पास करने में अनेबल होता है विद इन 24 आवर, ठीक है, विद इन 24 आवर। तो हम क्या करते हैं, सर्जिकल रिसेक्शन करके और जो एगैंग्लियोनिक जो पार्ट है उसको हम सर्जरी के द्वारा जो है वो रिमूव कर देते हैं और हम करते हैं क्या, end to end anastomosis. End to end का मतलब है कि ये एंड जो कट हुआ है वो सीधा खींच के और यहाँ जोड़ देते हैं, ठीक है, जिससे कि पेरिस्टालसिस मूवमेंट होने लग जाते हैं और ये जो है वो। चलो स्ट्रॉबेरी टंग जो है वो किसमें देखने को मिलती है, मोस्टली क्या है, क्वास की जो डिजीज होती है, क्वासा की डिजीज जो है उसमें देखने को मिलती है strawberry tongue. Sonorous bark cough किसमें देखने को मिलता है, जिसका कि थ्री सी क्लासिकल साइन होते हैं, जिसके कि थ्री सी क्लासिकल साइन होते हैं, और वो डिजीज कौन सी है, वो है ट्रेकियो इसोफेजियल फिस्टुला। वो डिजीज कौन सी है, ट्रेकियो इसोफेजियल फिस्टुला में देखने को मिलता है सोनोरस सील बार्क कफ, ठीक है, coughing, choking and cyanosis. But वहां पर जो हमने कफिंग हम पढ़ते हैं शॉर्ट में कि कफिंग, चोकिंग एंड साइनोसिस, तो कफिंग कैसी देखने को मिलती है, कफिंग देखने को मिलती है सोनोरस सील बार्क कफ, ठीक है, मीन्स बार्किंग कफ जो है वो देखने को मिलती है, ऐसा लगता है कि भौंक रहा है कोई, ठीक है, भौंकने वाली कफिंग जो है वो देखने को मिलती है, सोनोरस सील बार्क कफ। तो राइट आंसर हमें मिल गया है ऑप्शन डी, बिल्कुल आपका राइट आंसर सही है। चलो जी, an elderly client with the dementia is admitted to the psychiatric unit from the nursing home, ठीक है, नर्सिंग होम में था, वहां से उसको साइकेट्रिक यूनिट में ट्रांसफर कर दिया है। किस चीज का पेशेंट है, डिमेंशिया का है, और साथ में क्या है, एल्डरली है।
समझ आ गई? चलो, ट्रांसफर इंफॉर्मेशन इंडिकेट, तो जहां से उसके ट्रांसफर नोट जो है वो कह रहे हैं क्या, client has become confused and disoriented, कि पेशेंट जो है वो कंफ्यूज्ड हो गया था और डिसओरिएंटेड हो गया था विद बिहेवियरल प्रॉब्लम, साथ में इसको बिहेवियरल प्रॉब्लम्स भी देखने को मिली। The client will also likely show a loss of ability in, तो अब इसको जो है किसी और चीज में जो है वो लॉस देखने को मिलेगा, उसकी और कौन सी एबिलिटी लॉस देखने को मिलेगी, क्या बैलेंस, क्या स्पीच, क्या जजमेंट या फिर एंड्योरेंस, क्या जजमेंट या फिर एंड्योरेंस, क्या देखने को मिलेगा? ऑप्शन बी। चलो जी लॉक कर दिया जाए, चलो करते हैं, लॉक करते हैं। देखो दो चीजें होती हैं, डिलीरियम और दूसरा होता है डिमेंशिया। एक डिजीज है डिलीरियम और एक होता है डिमेंशिया। डिलीरियम जो है वो क्या है, most common organic mental disorder है। क्या है? मोस्ट कॉमन क्या है? ऑर्गेनिक मेंटल डिसऑर्डर, OMD, जिसके कि क्या है यहां पर मोस्टली जो है एलओसी जो है वो लॉस होता है, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस जो है वो अल्टर्ड होता है। मीन्स यहां पर देखने को मिलता है क्लाउडीनेस ऑफ द कॉन्शियसनेस। ठीक, क्या देखने को मिलता है? C L O U D I A, cloudiness of consciousness. और साथ में क्या देखने को मिलता है? अटेंशन जो है वो कम देखने को मिलता है, डिक्रीज अटेंशन, डिक्रीज अटेंशन, ठीक है। और मोस्टली ये जो है नेचर में कैसा होता है? एक्यूट होता है। कैसा होता है? एक्यूट होता है। मीन्स ऑनसेट जो है वो एक्यूट होता है, एक से छह महीने का पीरियड होता है, ठीक है, एक से छह महीने का पीरियड होता है, वन टू सिक्स मंथ, ठीक है। और साथ में ये जो कंडीशन है वो होती है रिवर्सिबल, साथ में ये कंडीशन जो है वो होती है क्या? रिवर्सिबल। लेकिन अगर वहीं अगर बात की जाए, लेकिन अगर वहीं बात की जाए क्या डिमेंशिया की, तो वहां पर जो है देखो डिमेंशिया नाम में कुछ दिख रहा है, डिमेंशिया लॉस ऑफ मेमोरी, क्या देखने को मिलता है? लॉस ऑफ मेमोरी, साथ में क्या है, लॉस ऑफ जजमेंट। देखो मेमोरी चली गई तो जजमेंट अपने आप चला गया, मेमोरी चली गई तो मेमोरी पे ही तो डिपेंड करते हैं अपने डिसीजन, मेमोरी पे ही तो डिपेंड करते हैं अपने डिसीजन। इसका मतलब जजमेंट चला गया, जजमेंट चला गया तो पर्सनालिटी चला गई। क्या चली गई, पर्सनालिटी। तो देखो इन तीन चीज में इंपेयरमेंट देखने को मिलता है, लॉस ऑफ मेमोरी मोस्टली क्या, इमीडिएट और रिसेंट, ठीक है, और क्या लॉस ऑफ जजमेंट देखने को मिलता है, और साथ में क्या है, पर्सनालिटी एबनॉर्मेलिटी जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो ये कंडीशन जो है वो होती है क्या, क्रोनिक, ठीक है, जो कि क्या है कि अबोव सिक्स मंथ जो है वो देखने को मिलता है। साथ में ये जो है वो क्या होता है, इरिवर्सिबल होता है। क्या होता है, इरिवर्सिबल, क्योंकि मोस्टली क्या है कि ओल्ड एज में देखने को मिलता है, और ओल्ड एज में जो है मोस्टली क्या है कि अल्जाइमर टाइप का डिमेंशिया देखने को मिलता है। अगर मैं इसका टाइप की अगर बात करूं, डिमेंशिया में भी कौन सा डिमेंशिया देखने को मिलता है ओल्ड एज में, तो अल्जाइमर डिमेंशिया जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखो अब ये मैंने जो है बेसिक बेसिक डिफरेंस बताया है, और अब ये डिफरेंस देख के आप बताओ कि एक डिमेंशिया वाले पेशेंट में, ठीक है, नर्स जो है वो और किस चीज में इम्बैलेंस जो है वो देखेगी। क्या बैलेंस में, क्या उसको पार्किंसनिज्म है जो अटेक्सिया हो रहा है, ठीक है, बैलेंस जो है उसका तो कोई रोल नहीं है, बैलेंस जो है उसका तो कोई रोल नहीं है, ये ऑप्शन जो है वो सरासर गलत है। क्या स्पीच में, क्या स्पीच में कोई किसी टाइप की जो गड़बड़ी जो है वो देखने को मिलती है? नहीं। मोस्टली जो है जो अपने रियल जो साइकेट्रिक डिसऑर्डर होते हैं, सिजोफ्रेनिया, डिप्रेशन, उनमें जो है क्या देखने को मिलता है, स्पीच अल्ट्रेशन जो है वो देखने को मिलता है। या तो बढ़ी हुई स्पीच होती है, या फिर डिक्रीज होती है, या फिर किसी अदर फॉर्म में वो कन्वर्ट हुई हुई होती है, ठीक है। लेकिन ऑर्गेनिक मेंटल डिसऑर्डर में स्पीच जो है उसमें जो है मोस्टली जो है एबनॉर्मेलिटी देखने को नहीं मिलती है, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो है वो भी ठीक नहीं है। जजमेंट, देखो मैंने इधर लिखा भी है लॉस ऑफ जजमेंट किसमें देखने को मिल रहा है, डिमेंशिया में। किसमें देखने को मिल रहा है, डिमेंशिया में। तो जजमेंट जो है वो पुअर देखने को मिलता है क्योंकि उसकी मेमोरी लॉस हो गई है, क्योंकि उसकी क्या हो गई है, मेमोरी में अल्ट्रेशन है। तो मेमोरी में अल्ट्रेशन इस वजह से कि उसका जजमेंट जो है आपको क्या है, पुअर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलो नेक्स्ट का आंसर दे दो। The physician ordered external monitor for a labouring client, ठीक है, कि एक फिजिशियन ने जो है वो लेबरिंग क्लाइंट है, मिस डिलीवरी में एक जो है एक, एक, एक वुमन है, एक पेशेंट है, ठीक है, जिसका कि क्या है एक्सटर्नली जो है मॉनिटर करने के लिए बोला है। If the foetus in the left occipito posterior position, अगर उसका फीटस अगर लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर अगर पोजीशन में है, The nurse know that the ultrasound transducer will be located. तो नर्स ये जानती है कि लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजीशन में वो अल्ट्रासाउंड का ट्रांसड्यूसर कहाँ रखेगी। ओवर द फिटल बैक, के फिटस के वो बैक पे रखेगी, ठीक है। ओवर द फिटल एब्डोमन, वो फिटल के एब्डोमन पे रख रही है। Near the symphysis pubis, symphysis pubis के पास रख रही है। और नियर द अम्बिलिकस, अम्बिलिकस के पास रख रही है, या फिर अम्बिलिकस के पास रखेगी। क्वेश्चन समझ में आ गया? क्वेश्चन ये कह रहा है कि ये मदर का पेल्विस है, ठीक है, और यहाँ पर जो है पोजीशन दी गई है आपको कौन सी, लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर। कौन सी दी गई है, लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर। यहाँ पर जो है इसको हम कितने भागों में बांटते हैं? मैटरनल पेल्विस के लिए पोजीशन कितनी होती है? मैटरनल पेल्विस के लिए पोजीशन कितनी होती है? कितने भागों में बांटते हैं हम पेल्विस को? कोई भी नहीं आंसर देने वाला। चार, चार में बांटते हैं। देखो ये पेल्विस का हम सेंटर मान लें, इसको हम बांटते हैं आठ भागों में। कितने भागों में? आठ में। हर पोजीशन जो है वो 45 डिग्री एंगल पे होती है। हर पोजीशन जो है वो 45 डिग्री एंगल पे होती है। देखो ये क्या बना है, वर्त बन गया ना, एक राउंड बन गया, एक सर्कुलर बन गया। कितना डिग्री का एंगल होता है? 360 डिग्री का। कितना डिग्री का होता है? 360 डिग्री का। पोजीशन हम बांटते हैं कितने में? आठ में। तो एक डिग्री का एंगल कितना आता है? 45। ये पोजीशन अगर मैं ओनली जो है ऑक्सीपिटल की अगर बात कर लूं तो ये जो पोजीशन होती है वो होती है ऑक्सीपिटो एंटीरियर, क्योंकि ये जो पोर्शन है वो क्या है, एंटीरियर है। ये पोर्शन जो है वो क्या है, पोस्टीरियर है, ठीक है। तो ये है ऑक्सीपिटो एंटीरियर, ये है लेफ्ट और ये है राइट। तो ये होगी left occipito anterior, left occipito transverse, left occipito posterior, ये सीधा सीधा स्ट्रेट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर, ये होगी राइट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर, ये होगी right occipito anterior, sorry transverse, राइट ऑक्सीपिटो ट्रांसवर्स, और ये होगी राइट ऑक्सीपिटो एंटीरियर। ये आठ पोजीशन होती है, ये आठ पोजीशन होती है अगर मैं ओनली इसी की बात करूं, ठीक है। इसमें जो है वो बताया गया है क्या, लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजीशन है। कौन सी पोजीशन बताई गई है, लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर। इसका मतलब ये है कि बच्चे का जो, इसका मतलब देखो लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर अगर पोजीशन है तो यहां पर वो, अब सोच के बताओ कि किस पे जो है डी, डी भी हो सकता है। देखो अजम्पशन वाला है, सोचना पड़ेगा, माइंड लगाना पड़ेगा, ठीक है। मदर के पेल्विस में झांकना पड़ेगा आपको कि मदर का पेल्विस है, ये है लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर का मतलब है ये सैक्रोइलियक जॉइंट यहाँ पर होता है। यहाँ पर क्या होता है, सैक्रोइलियक जॉइंट। संडे को क्लास आ रही है अपनी फीमेल पेल्विस और क्या है कि फीटल हेड पर, ठीक है, फीमेल पेल्विस और फीटल हेड, जिसमें कि हम सारी पोजीशन, प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटिंग पार्ट सबके ऊपर डिस्कस करेंगे संडे को, ठीक है। संडे को जो है टॉपिक लगभग तैयार है सारा, ठीक है, संडे को क्लास आएगी। तो यहाँ पर होता है क्या, सैक्रोइलियक जॉइंट, और यहाँ पर जो पोजीशन है वो है लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर। तो लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर जो है वो यहाँ पर जो फीटल का जो बैक है वहां पर वो जो है वो रखेगी क्या, ठीक है, अल्ट्रासाउंड का ट्रांसड्यूसर कहाँ रखेगी, लेफ्ट किसके, फीटल जो बैक है वहां पर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन ए होगा, और ये जो है वो सोचने से ही आएगा। The nurse is caring for a client with the systemic lupus erythematosus, S L E ये डिजीज है जो कि अपनी ऑटो इम्यून डिजीज होती है, ठीक है, अपनी ही एंटीबॉडी अपने ही ऑर्गन को डैमेज करती है। The major complication associated with the S L E erythematosus is, तो मेजर कॉम्प्लिकेशन एस एल ई के साथ में क्या देखने को मिलता है अपनी बॉडी में, मीन्स किस किस सिस्टम को ये ज्यादा अफेक्ट करती है, और उसमें से भी आपको क्या पूछा है, मेजर पूछा है। क्या ये मेनिंजाइटिस कोज करती है, क्या ये नेफ्राइटिस जो है वो कोज करती है, क्या ये कार्डियोमेगैली करती है, या फिर डीस्क्वेमेशन करती है। S L E systemic lupus erythematosus, जैसे कि मैंने कहा कि ये वो डिजीज है जिसमें कि ऑटो इम्यूनिटी की वजह से, जिसमें कि ऑटो इम्यूनिटी की वजह से जो है अपने बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं वो ही क्या होते हैं, डैमेज होते हैं, वो ही जो हैं वो क्या होते हैं, डैमेज होते हैं। मीन्स हार्ट जो है उसमें भी जो है इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है, ठीक है, नर्व जो है वो भी देखने को मिलता है। बट हमें जो पूछा है क्या मेजर, बट हमें पूछा है क्या मेजर, और मेजर जो होता है वो करता है ये किडनी को डैमेज। किसको डैमेज करता है, किडनी।
सबसे पहले जो ऑर्गन फेलियर होता है एसएलई में वो होती है किडनीज, क्योंकि वहां पर कंटिन्यूअसली जो है वो क्या देखने को मिलता है, नेफ्राइटिस जो है वो देखने को मिलता है। ऑप्शन डी जो है वो राइट आंसर सही है। ऑप्शन डी जो है, सॉरी ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर सही है। आपने मे भी लिखा है, इसका मतलब तुक्का लगा है ये, आपने मे भी लिखा है, इसका मतलब ये तुक्का था। Which diet is associated with an increase risk of the colorectal cancer? ऐसी कौन सी डाइट अगर आप ज्यादा खाएंगे तो कोलोरेक्टल कैंसर होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे? High protein diet, simple carbohydrate diet, high fat diet या रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट, लो कार्बोहाइड्रेट या कॉम्प्लेक्स प्रोटीन, या लो प्रोटीन और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। क्या पूछा है? कोलोरेक्टल कैंसर के लिए कौन सी डाइट जिम्मेदार है, ठीक है, कि कौन सी डाइट आप ज़्यादा कंज्यूम करोगे तो ये देखने को मिल सकता है। डी में भी, अब की बार भी तुक्का ही है, डी में भी। देखो हमेशा क्या है कि high fat diet, high fat diet जो है वो लीड कर सकती है कोलोरेक्टल कैंसर को, क्योंकि इसका स्टे पीरियड जो होता है, इसका स्टे पीरियड जो होता है इंटेस्टाइन में वो ज़्यादा होता है, ठीक है, और ज़्यादा जो है वो इंटेस्टाइन को वर्क करना पड़ता है, इंटेस्टाइन को वर्क जो है वो ज़्यादा करना पड़ता है इसके डाइजेशन के लिए, इसके एब्जॉर्प्शन के लिए, ठीक है। तो इसीलिए क्या है कि हाई फैट डाइट जो है वो क्रोनिक जो है वो इरिटेशन देती है, ठीक है। हाई फैट डाइट जो है वो क्रोनिक क्या करती है, इरिटेशन जो है वो देती है, ठीक है। इसीलिए क्या है कि हाई फैट डाइट जो है वो कोलोरेक्टल कैंसर जो है वो कोज कर सकती है। हाई प्रोटीन डाइट और high carbohydrate diet fat diet से कम रुकती है इंटेस्टाइन में, ये ऑप्शन ठीक नहीं है। लो कार्बोहाइड्रेट ये भी नए ऑप्शन में जो है वो ठीक नहीं है, और कार्बोहाइड्रेट जो है वो काम जो है वो ज़्यादा मिस क्या बोल जल्दी जो है वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं, इसलिए जो है ये कोलोरेक्टल कैंसर जो है वो कोज नहीं करते। रिफाइंड शुगर कोज कर सकती है और साथ में क्या है कि हाई फैट डाइट जिसका मेन कोज है। तो राइट आंसर जो है वो होगा ऑप्शन बी, राइट आंसर होगा इसका क्या, option B. The nurse is caring for an infant following a cleft lip repair. Cleft lip repair का एक पेशेंट है, ठीक है, नर्स उसकी केयर कर रही है। While confronting the infant the nurse should avoid, कि अब नर्स जो है उस बच्चे को आराम देने के लिए क्या अवॉइड करेगी? उसको स्टेराइल वाटर नहीं देना, होल्डिंग द इन्फेंट कि बच्चे को जो है वो होल्ड कर सकती है, ऑफरिंग ए पैसिफायर कि वो पैसिफायर उसको दे सकती है, या फिर प्रोवाइडिंग ए मोबाइल, उसको मोबाइल भी वो दे सकती है। उसको क्या देना है? कंफर्ट, बच्चा जो है उसको कंफर्ट देना है। तो कंफर्ट आप किस प्रकार से दोगे? क्या आप स्टेराइल वाटर उसको दे सकते हो?
होल्डिंग द इन्फेंट, बच्चे को होल्ड कर सकते हैं क्या? राइट आंसर बताओ, डी में भी, बी में भी या सी में भी? ए एंड सी, क्या बात है। देखो क्वेश्चन पूछ रहा है हमें कि नर्स जो है वो आराम तो उसको देगी, बट क्या चीज अवॉइड करेगी। क्या पूछा है? अवॉइड पूछा है। सर्जरी कहाँ की हुई है? क्लेफ्ट लिप की। इसका मतलब लिप सर्जरी हुई है। इसका मतलब क्या हुई है? लिप सर्जरी हुई है। तो लिप जो है मीन्स ओरल कैविटी, मीन्स हम कह सकते हैं क्या, ओरल कैविटी या माउथ। तो अगर हम उसको अगर पेसिफायर अगर देंगे, अगर हम उसको जो है अगर पेसिफायर देंगे तो वहां पर जो है वो इंजुरी हो सकती है, इंजुरी जो है वो हो सकती है। वैसे भी जो है बच्चे का माउथ जो है वो इतना खुलेगा नहीं, क्योंकि हम जो है मोस्टली क्या है लोगान बो, आपने पढ़ा है एक डिवाइस, एक डिवाइस आती है जिसका नाम होता है लोगान बो, वो काम में लेते हैं ताकि जब भी बच्चा रोए तो स्ट्रेचिंग जो है वो ना हो। तो अगर आप पेसिफायर भी अगर आप देंगे उसको तो भी क्या होगी, स्ट्रेचिंग जो है वो लिप की वो होगी, स्ट्रेचिंग जो है वो भी होगी। तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि बच्चे को फीड करने के लिए भी मोस्टली क्या है कि स्पून फीडिंग हम करवाते हैं। मोस्टली क्या करवाते हैं, स्पून फीडिंग। कितने दिनों तक? टेन डेज तक, ठीक है, टेन डेज तक, जब तक कि जो स्टिच जो है वो कंप्लीटली हील नहीं हो जाते तब तक हम जो है बच्चे को स्पून फीडिंग करवाते हैं। और स्पून जो है वो भी वो नहीं है कि कंप्लीटली वो अंदर जाएगी, ठीक है। स्पून का जो राउंड जो कॉर्नर होता है साइड वाला, साइड कॉर्नर मीन्स कम से कम जगह ले स्पून जो है वो भी बच्चे की फीडिंग में, और कम से कम दस दिन के लिए ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें अवॉइड करनी है। बाकी आप जो है कंफर्ट देने के लिए जो है बच्चे को मोबाइल जो है वो दे सकते हो, बच्चे को जो है उठा सकते हो, ऐसा नहीं है कि बच्चे को गोद में लेके आप उठा नहीं सकते, खिला नहीं सकते, ठीक है। और पानी नहीं पिला सकते, पिला सकते हैं with the help of the dropper spoon, ठीक है। बट जो है आपको पेसिफायर जो है वो नहीं लेना है, क्योंकि उससे क्या है कि स्ट्रेचिंग जो है, ट्रेनिंग जो है वो पड़ेगी, ठीक है। वहां पर जो जो है हीलिंग जो है उसमें प्रॉब्लम आएगी। तो ऑप्शन सी जो है वो हमें क्या करना है यहाँ पर अवॉइड करना है। The physician has ordered amoxil 500 mg capsule, ठीक है, अमोक्सिल 500 mg capsule जो है वो ऑर्डर किया है एक client with the oesophageal varices, oesophageal varices का एक पेशेंट है, ठीक है। The nurse can best care for the client need by, अब नर्स जो है इसकी बेस्ट जो है वो केयर किस प्रकार से कर सकती है।
ठीक है, एक डॉक्टर ने सीधा सीधा ये बोला है, जो कि एक पेशेंट है किसका, ईसोफेजियल वेरिसेज, कि ईसोफेजियल में उसको क्या है, अल्सर है, ठीक है, म्यूकोजा जो है वो इरोज है, म्यूकोजा जो है वो कटी फटी है, और फिजिशियन ने उसको जो है अमोक्सिसिलिन जो है उसका कैप्सूल लिख दिया है। क्या लिख दिया है, अमोक्सिसिलिन का कैप्सूल। तो अब नर्स जो है उसका बेस्ट जो है वो क्या रहेगा, giving the medication as ordered, कि जैसे फिजिशियन ने बोला है हमको कर देना है, मीन्स हमें दवाई दे देनी है, क्या दे देंगे, सोचेंगे। Providing extra water with the medication, कि जब भी आप जो ये कैप्सूल है और कैप्सूल के साथ में आपको ज़्यादा पानी जो है वो देना पड़ेगा। Requesting an alternate form of the medication, या फिर नर्स जो है वो अल्टरनेट फॉर्म में मेडिकेशन देने के लिए कहेगी डॉक्टर को कि ये जो आपने प्रिस्क्रिप्शन सही नहीं दिया है। Giving the medication with an antacid, कि एंटासिड के साथ में जो है मेडिसिन ये दी जानी चाहिए। ऑप्शन सी लॉक कर दिया जाए। चलो ये इसका क्या है, सही आंसर है। क्यों, देखो ईसोफेजियल वेरिसेज है, क्या है, ईसोफेजियल वेरिसेज, ठीक है, मीन्स ईसोफेजियल अल्सर उसको हो रखे हैं, तो हमें कोशिश ये करनी है कि सॉलिड और सेमी सॉलिड भी यहाँ तक जो है वो पेशेंट को जो है ओरली अवॉइड करना है, ठीक है। सॉलिड या फिर सेमी सॉलिड जो है वो भी पेशेंट को जो है यहाँ तक कि क्या है कि अवॉइड करना है, और यह कैप्सूल जो है वो वहाँ पर उस वेरिसेज को जो है दोबारा से रीएक्टिवेट कर सकता है, ब्लीडिंग जो है उसको बढ़ा सकता है, ब्लीडिंग जो है उसको बढ़ा सकता है। इसीलिए वो डॉक्टर को ये बोलेगी कि जो है पेशेंट को एसोफेजियल वेरिसेज है तो आप इसको लिक्विड फॉर्म में कोई टैबलेट, लिक्विड फॉर्म में कोई सिरप जो है वो आप प्रोवाइड करवाइए। तो इसीलिए इसका राइट आंसर जो है वो सी जाएगा। डी इसका राइट आंसर इसलिए सही नहीं है क्योंकि एंटासिड जो है वो हमेशा एंटीबायोटिक जो है उनके एब्जॉर्प्शन को डिक्रीज करते हैं। एंटीबायोटिक जो है वो हमेशा, सॉरी एंटासिड जो है वो हमेशा क्या है, एंटीबायोटिक के एब्जॉर्प्शन को डिक्रीज करते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन ऑटोमेटिक एलिमिनेट हो गया। मेडिसिन इसलिए ऐसे नहीं दे सकते क्योंकि वो जो है ब्लीडिंग कोज कर देगा, और एक्स्ट्रा वाटर देने से ऐसा तो है नहीं कि ब्लीडिंग रुक जाएगी या फिर कैप्सूल वो ले सकता है, ऐसा थोड़ी है कि एक्स्ट्रा वाटर देके आप जो है उसको बोलोगे कि चलो ये खा जा, ये नहीं है ना। वाटर चाहे आप एक्स्ट्रा देंगे चाहे नहीं देंगे उससे मतलब नहीं है, बट वो जो है इरिटेशन तो करेगी, ठीक है, तो जो है वो रीएक्टिवेट कर सकती है। चलो, the nurse is teaching a client with the Parkinson's disease. Parkinson's disease के साथ एक जो है पेशेंट है, नर्स उसको टीचिंग दे रही है, ways to prevent curvature of the spine associated with the disease, कि आप जो स्पाइन में जो कर्वेचर आपके आ गया है आप उसको किस प्रकार से प्रिवेंट कर सकते हैं, इस बारे में एक नर्स जो है उसको टीचिंग दे रही है। The nurse should tell the client to, तो अब नर्स जो है पेशेंट को क्या बताएगी कि आपको जो स्पाइन में जो कर्वेचर जो आपके आ रहा है आप उसको किस प्रकार से ठीक रखेंगे।
Sleep on the either side but keep his back straight, कि आप जो है चाहे किसी भी साइड सो जाओ, चाहे आप राइट साइड लाइन सो जाओ चाहे लेफ्ट साइड लाइन सो जाओ, बट अपनी बैक जो है उसको स्ट्रेट रखो। क्या ऐसा करेंगे? Periodically lie prone without a neck pillow, कि आपको पीरियोडिकली जो है उल्टा सोना है, ठीक है, प्रोन सोना है, ठीक है, और साथ में जो है गर्दन के नीचे तकिया भी नहीं लगाना है। Sleep only in dorsal recumbent position, के dorsal recumbent position means knee flex रहेंगे और आप सुपाइन जो है वो सोए रहेंगे। Supine position with head and elevated, कि सुपाइन जो है लेकिन हेड एंड एलिवेटेड होना चाहिए। देखो सुपाइन और हेड एलिवेटेड मोस्टली हम रेस्पिरेटरी जो डिजीज वाली जो कंडीशन होती है, रेस्पिरेटरी जो पेशेंट होता है उनमें हम काम में लेते हैं। ऑप्शन डी तो सरासर गलत है। अब देखो इसके लिए आपको समझना पड़ेगा पार्किंसन डिजीज को। पार्किंसन डिजीज में क्या होता है कि मोस्टली जैसे जैसे पार्किंसन डिजीज जो है वो प्रोग्रेस करती है वैसे वैसे स्पाइन जो होती है उसका एंटीरियर कर्वेचर बढ़ता है। क्या बढ़ता है? एंटीरियर कर्वेचर। पेशेंट जो है वो आगे की तरफ झुकता जाता है, पेशेंट जो है वो आगे की तरफ झुकता जाता है, ठीक है। अगर आप इसको अगर लेटरली अगर देखें तो ये हेड हो गया, ठीक है, ये इसका चेस्ट वगैरह हो गया, ये उसका हिप हो गया, ये पैर हो गया। पेशेंट जो है वो किधर की तरफ जो है वो झुकता है, आगे की साइड जो है वो झुकता है, ठीक है। आगे की साइड में जो है उसका कर्वेचर जो है वो बढ़ जाता है। तो श्योर सी बात है कि आगे वाला कर्वेचर कैसे ठीक हो सकता है, कौन सी पोजीशन से? उल्टा लेटने से। कौन सी पोजीशन से? उल्टा। उल्टा का मतलब है आप जो है प्रोन में लेटो, लेकिन जो है गर्दन के नीचे तकिया जो है वो नहीं लगाना है, आप स्ट्रेट लेटो ताकि जो स्पाइन की जो थोड़ी डिफॉर्मिटी है वो एक लिमिट में रहे, ताकि एक स्पाइन की जो डिफॉर्मिटी है वो क्या रहे, लिमिट में रहे, ठीक है। तो श्योर सी बात है कि ऑप्शन बी जो है वो इसका क्या होगा, राइट आंसर जाएगा। चलो जी, the nurse is planning dietary changes the client following an episode of the pancreatitis, कि एक पेनक्रेटाइटिस का एक पेशेंट है उसके लिए नर्स जो है वो डाइट जो है प्लान जो है उसमें चेंज बता रही है। Which diet is suitable for the client, अब नर्स जो है वो कौन सी डाइट बताएगी जो कि पेनक्रेटाइटिस वाले पेशेंट के लिए सूटेबल रहेगी। Low calorie, low carbohydrate, high fibre, low fat, high protein, high fat, low protein, high carbohydrate.
ऑप्शन बी देखते हैं। देखो पेनक्रियाटाइटिस हुआ है, मीन्स इन्फ्लामेशन हुआ है पेनक्रियाज का। देखो मोस्टली क्या होता है कि जीआईटी की जितनी भी डिजीज हैं, अपनी जीआईटी की जितनी भी डिजीज हैं, उनका एक बेस्ट ट्रीटमेंट जो होता है वो ये होता है कि आप अपनी जो जीआईटी जो है उसको क्या दो, रेस्ट दो। उसको आप क्या दो, रेस्ट दो, तभी वो कंडीशन जो है वो जल्दी ठीक होगी। ठीक है, रेस्ट जो है वो नेसेसरी है जीआईटी की किसी भी डिजीज के लिए। मीन्स डाइटरी मॉडिफिकेशन हम जरूर करते हैं ताकि जो है जीआईटी पे लोड जो है वो कम से कम पड़े। अब जैसे कि मैंने ये तीन नाम लिखे हैं नीचे, क्यों लिखे हैं, क्योंकि पेनक्रियाज जो है वो मोस्टली क्या है कि अपने तीन एंजाइम जो है वो सिक्रेट करता है, जो कि क्या है, ये जो है वो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करवाता है, ये फैट का डाइजेशन करवाता है और ये प्रोटीन का डाइजेशन करवाता है। ठीक है, तो श्योर सी बात है कि ऊपर से देखो पेनक्रियाटाइटिस हुआ पड़ा है और अगर आप उसको जो है high fat, high carbohydrate, high protein diet देंगे तो इसको तो डाइजेस्ट करना पड़ेगा ना। अगर ये तो चाहे बीमार पड़ा है लेकिन अपना काम तो करेगा ना, जितनी इसमें क्षमता है उतना करेगा। ठीक है, तो श्योर सी बात है कि हमें क्या करना है कि पेनक्रियाज जो है उसको रेस्ट देना है। पेनक्रियाज जो है उसको क्या देना है, रेस्ट जो है वो देना है। इसका मतलब लो फैट डाइट उसको जो है वो देनी पड़ेगी, क्योंकि सबसे ज्यादा इरिटेशन जो करती है, जिसे अभी भी एक क्वेश्चन आया था पीछे कि कोलोरेक्टल कैंसर कौन सी डाइट कोज करती है, हाई फैट डाइट, क्योंकि उसको डाइजेशन में बहुत ज्यादा वक्त लगता है, साथ में उसका इंटेस्टाइनल जो स्टे है पीरियड जो है वो भी बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, तो बहुत ज्यादा अमाउंट में जो है वो लाइपेज सिक्रेट होता है, तब जाके फैट का डाइजेशन होता है। ठीक है, तो इसीलिए क्या है कि आपको हमेशा जो है वो लो फैट डाइट देनी होती है। साथ में क्या, इसका मतलब ये नहीं है कि आप हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट दे सकते हैं, हाई प्रोटीन डाइट दे सकते हैं। ठीक है, आपको देनी है हाई फाइबर डाइट, जिससे कि जो है थोड़ी बहुत मात्रा में आप उसको जो है कार्बोहाइड्रेट भी आप दे सकते हैं। तो हाई फाइबर और लो फैट डाइट जो है वो रिकमेंडेड होती है कहाँ, पेनक्रिए, ठीक है, टाइटिस में। देखो ये ऑप्शन इसलिए कट गया है ऑटोमेटिकली, यहाँ फैट डाइट आ रहा है। ठीक है, और लो कैलोरी ये ऑप्शन क्यों कट गया, क्योंकि लो कैलोरी का मतलब तो ये भी होता है कि उसको फैट दे दो, कम मात्रा में दे दो। ठीक है, मीन्स उसको फैट दे दो या फिर जो है ज्यादा मात्रा में उसको प्रोटीन दे दो, उससे एनर्जी जो है वो कम मिलती है। ज्यादा मात्रा में जो है वो आप क्या दे दो, प्रोटीन दे दो, तो ये भी जो है ऑप्शन ठीक नहीं है। ऑप्शन बी जो है इसका क्या होगा, राइट आंसर। ये क्वेश्चन आपका राइट है।
चलो, the client with the hypothyroidism frequently complain of the feeling of cold. Hypothyroidism का केस है और जो है उसको बार बार जो है वो क्या है, सर्दी की कंप्लेन कर रहा है कि उसको सर्दी लग रही है। The nurse should tell the client that she will more comfortable if she, तो नर्स उसको बता रही है कि आपको सबसे ज्यादा कंफर्ट जो है वो तब मिलेगा, कब मिलेगा? देखो आप यूज करो इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट रात को सोते समय, dress an extra layer of the clothing, कि आप एक्स्ट्रा जो है वो क्लोथिंग पहनो, कि थर्मल वगैरह पहनो, ठीक है। Apply a heating pad to her feet, कि आप अपने पैरों पे हीटिंग पैड लगा लो। और take a hot bath morning and evening, कि आप मॉर्निंग और इवनिंग में जो है हॉट बाथ जो है वो ले लो। तो कौन सा ऑप्शन जो है वो ज़्यादा ठीक है, कोई कमेंट करके बताएगा। सीधा सीधा बता रखा है, डिजीज है हाइपोथायराइडिज्म, डिजीज है हाइपोथायराइडिज्म। यहाँ यह नहीं बता रखा है कि बच्चा है कि बड़ा है, क्योंकि बच्चों में इसका दूसरा नाम हम देते हैं जिसको हम कहते हैं क्रिएटिनिज्म, ठीक है। और अडल्ट में जो हाइपोथायराइडिज्म होती है उसको हम कहते हैं मिक्सोएडिमा, उसको हम क्या कहते हैं, मिक्सोएडिमा। अगर हाइपोथायराइडिज्म अगर चाइल्ड में देखने को मिले तो कहते हैं क्रेटिनिज्म, और अडल्ट में अगर देखने को मिले तो हम कहते हैं इसको मिक्सोएडिमा, ठीक है। बट सिम्टम तो सेम ही है, बट सिम्टम तो जो है वो सेम ही आएंगे, ठीक है। ऑल ऑफ द अबोव, ये तो ऑप्शन में ही नहीं है, ये तो ऑप्शन में ही नहीं है ऑल ऑफ द अबोव। देखो हाइपोथायराइडिज्म जो है उसमें क्या है कि मोस्टली बीएमआर अपनी जो होती है बॉडी की बेसिक मेटाबॉलिक रेट, ठीक है, ये कम होती है, ठीक है। बेसिक मेटाबॉलिक रेट जो है अगर कम होगी तो श्योर सी बात है कि बॉडी जो है वो इतना टेम्परेचर भी प्रोड्यूस नहीं करवाएगी। तो यहाँ पर एक क्लासिकल साइन सिम्टम देखने को मिलता है जिसको हम कहते हैं कोल्ड इंटॉलरेंस। कोल्ड इंटॉलरेंस जो है वो देखने को मिलता है, जो कि इसमें दे रखा है कि पेशेंट जो है उसको बार बार जो है वो है। यहाँ पर देखो बीएमआर कम है तो स्मूथनिंग जो है स्किन की वो देखने को नहीं मिलती है, ड्राई स्किन जो है वो देखने को मिलती है, स्किन जो है वो ड्राई देखने को मिलते हैं, हेयर जो है वो भी ड्राई देखने को मिलते हैं, ड्राई हेयर देखने को मिलते हैं, साथ में जल्दी से उखड़ जाते हैं, अगर आपको खींच को पकड़ लो तो उखड़ जाते हैं, ठीक है। एथेरोस्क्लेरोसिस देखने को मिलता है, साथ में हाइपोग्लाइसीमिया देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर जो है हाइपोग्लाइसीमिया देखने को मिलता है क्योंकि बीएमआर कम है।
हाइपोग्लाइसेमिया देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये जो कंडीशन है वो मोस्टली देखने को मिलती है। बीएमआर कम है तो कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलता है, ब्रेडिपनिया देखने को मिलता है, टेकी जो है वो, वो देखने को मिलता है, ठीक है। टेकीपनिया जो है वो देखने को, सॉरी क्या ब्रेडिपनिया जो है वो देखने को मिलता है, हार्ट रेट कम देखने को मिलती है, रेस्पिरेटरी रेट कम देखने को मिलती है, दोनों पनिया देखने को मिलते हैं, चाहे वो क्या है ब्रेडिपनिया हो, चाहे वो टेक, अ, क्या, चाहे वो ब्रेडिकार्डिया हो, ब्रेडिकार्डिया हो या फिर क्या है और क्या बोलते हैं रेस्पिरेशन वाले को, ब्रेडिपनिया, ठीक है, दोनों जो हैं वो कम देखने को मिलते हैं। अब देखो लास्ट में जब ये सीवियर फॉर्म में होती है, जब ये थोड़ी सीवियर फॉर्म में होती है तो उस समय जो है वो लिथार्जी देखने को मिलती है। क्यों देखने को मिलती है? देखो हाइपोग्लाइसेमिया हो रहा है, ठीक है ना, उसको प्रॉपरली जो है ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है ना, उसका कंप्लीटली जो है वो हार्ट जो है वो फंक्शनिंग है, ठीक है, तो इसलिए क्या है कि लिथार्जी जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है। लिथार्जी मतलब पेशेंट जो है वो पूरे दिन भर जो है वो थकान में रहेगा, और थकान अगर आएगी तो एक्सेसिव सोमनेलेंस देखने को मिलता है, एक्सेसिव सोमनेलेंस देखने को मिलता है कि ऐसा लगता है कि पेशेंट जो है वो पूरे दिन भर जो है वो सोया है, नींद में ही है, क्योंकि वो क्या है, क्योंकि उसमें लिथार्जी देखने को मिल रही है, क्योंकि हाइपोग्लाइसेमिया है। इसके लिए सेंसेशन जो है, मीन्स अदर भाषा में अगर बोलूँ तो उसके सेंसेशन वगैरह जो होते हैं वो कम देखने को मिलते हैं, सेंसेशन वगैरह जो हैं वो क्या है, कम देखने को मिलते हैं। तो ये जो है मोस्टली क्या है कि ये देखने को मिलता है किसमें, हाइपोथायरॉयडिज्म में, ठीक है। अब आप मुझे ये बता दो कि इन सिम्टम्स के आधार पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, इन सिम्टम्स के आधार पर राइट आंसर जो है वो क्या होगा। चलो देखो, जैसे कि मैंने बताया कि एक्सेसिव सोमनोलेंस जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है, लिथार्जी देखने को मिलती है, ठीक है, हाइपोग्लाइसेमिया है, और हाइपोग्लाइसेमिया है मतलब मसल्स जो है उनको ग्लूकोज नहीं मिल पा रहा है, तो जो है वहाँ पर जो है मसल्स वीकनेस भी देखने को मिलती है, मसल वीकनेस देखने को मिलती है। मसल वीकनेस होगी तो मसल जो है नमनेस देखने को मिलती है, मसल नमनेस जो है वो देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो देखो क्या इसका राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन बी। अच्छा लिख के काट दिया, ठीक है, लिख के काट दिया है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। कि आप उसको ये बोलोगे कि भैया आपको ठंड लग रही है तो ज़्यादा कपड़े पहनो, अगर ठंड लग रही है तो ज़्यादा कपड़े पहनो, क्यों हम उसको इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट क्यों नहीं दे सकते, या फिर उसको हीटिंग पैड क्यों नहीं दे सकते? ये ऑप्शन गलत क्यों है? वो हॉट बाथ क्यों नहीं ले सकता? हॉट बाथ भी तो ले सकता है। हॉट बाथ वो इसलिए कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है क्योंकि ऑलरेडी उसकी स्किन जो है वो ड्राई है, ऑलरेडी उसकी स्किन जो है वो ड्राई है। ड्राई स्किन जो है उस पर हॉट बाथ अगर आप लेंगे तो वो स्किन जो है वो और ड्राई होगी। इसका मतलब ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। अब देखो ऑप्शन ए और सी जो है वो इसलिए काम में नहीं लेते हैं क्योंकि मसल वीकनेस देखने को मिलती है, पूरे दिन भर वो सोया रहता है और साथ में मसल नमनेस देखने को मिलती है, तो सेंसेशन इतने नहीं होते हैं मसल में, और वो खुद भी लिथार्जी में रहता है तो वो सेंस नहीं कर पाता है प्रॉपरली। तो हो सकता है कि वहां पर इलेक्ट्रिक बर्न जो है वो देखने को मिल सकता है। अरे हो सकता है कि उसने तो जो है पैड लगा लिया और आराम से जी भर के सो गया, ठीक है। हो सकता है वहां पे टेम्परेचर जो है उसका ज्यादा हो गया और उसको जो है बर्न इंजुरी, थर्मल इंजुरी हो गई, ठीक है, बर्न इंजुरी हो गई, थर्मल इंजुरी हो गई, इलेक्ट्रिक बर्न उसको हो गया है। तो इसीलिए क्या है कि ऑप्शन ए इनएक्यूरेट है, ऑप्शन सी इनएक्यूरेट है। उसको कहेंगे कि अगर सर्दी लग रही है तो कंबल ओढ़ के सो जाओ आराम से, ठीक है, या फिर एक्स्ट्रा कपड़े पहन लो, थर्मल पहन लो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ, अ, अठारह, the nurse is completing an assessment history of a client with the pernicious anaemia. कि एक पेशेंट है पर्नीशियस एनीमिया का है, which complaint differentiate pernicious anaemia from other type of anaemia, कि ऐसा कौन सी कंप्लेंट होगी जो कि पर्नीशियस एनीमिया को और एनीमिया से डिफरेंशिएट करती हो। Option A difficulty in breathing after exertion, कि जब भी एक्सर्शन किया तो उसको क्या है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो। Numbness and tingling in the extremities, या फिर एक्सट्रीमिटीज जो है उसमें नंबनेस या फिर टिंगलिंग देखने को मिले। A faster than usual heart rate means क्या है, टेकीकार्डिया देखने को मिले। Feeling of the light headness, light headness का मतलब है कि हल्का सा जो है वो दर्द हो, सर दर्द हो, या फिर जो है हल्का सा डिजीनेस हो। और ये कह रहा है कि रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी, डिस्निया हो। ये कह रहा है कि क्या हो, डिस्निया हो। और ये कह रहा है कि नमनेस हो। अब पर्नीशियस एनीमिया में इनमें से कौन सी चीज पाई जाती है जो कि सभी एनीमिया में नहीं पाई जाती?
क्या और जो एनीमिया है, चाहे वो आयरन डेफिशिएंट एनीमिया हो, फोलिक एसिड डेफिशिएंसी एनीमिया हो, क्या उनमें जो है डिस्निया देखने को मिल सकता है? अरे बिल्कुल देखने को मिल सकता है, ठीक है, ये देखने को मिलता है औरों में, इसका मतलब ये इसमें नहीं देखने को मिलेगा, है देखने को मिलेगा। A faster than usual heart rate, चाहे वो पर्निशियस एनीमिया हो, चाहे वो सिकल सेल एनीमिया हो, ठीक है, चाहे वो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया हो, अगर जितना हीमोग्लोबिन कम होगा उतनी ही ज़्यादा टेकिकार्डिया देखने को मिलता है, उतना ही ज़्यादा टेकिकार्डिया जो है वो देखने को मिलता है। तो ये सब में देखने को मिलता है। Feeling of the light headedness, dizziness जो है, अरे ऑक्सीजन सप्लाई अगर प्रॉपरली अगर नहीं हो रही है तो जो है ये भी सभी एनीमिया में देखने को मिलता है। बट नंबनेस, बट नंबनेस और जो है टिंगलिंग सेंसेशन जो होते हैं एक्सट्रीमिटीज में, वो सिर्फ और सिर्फ पर्नीशियस एनीमिया में देखने को मिलते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ पर्नीशियस एनीमिया जो है उसमें देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि पर्नीशियस एनीमिया जो कि इंट्रिंसिक फैक्टर, इंट्रिंसिक फैक्टर जो कि एक प्रोटीन होती है, विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब करने में ये हेल्प करती है, ठीक है। इसकी अगर डेफिशिएंसी हो तब कहलाता है वो क्या, पी ए, पर्नीशियस एनीमिया। और पर्नीशियस एनीमिया जब होता है और अगर प्रोलोंग अगर रहता है, प्रोलोंग का मतलब अबोव सिक्स मंथ रहता है, अबोव अगर ये सिक्स मंथ रहता है तो ये को, ये कोज करता है डीमाइलिनेशन, ये कोज करता है डीमाइलिनेशन ऑफ द न्यूरॉन्स। ये क्या कोज करता है, डीमाइलिनेशन ऑफ द न्यूरॉन्स। और डीमाइलिनेशन अगर ऑफ द न्यूरॉन्स अगर देखने को मिलेगा तो श्योर सी बात है कि नमनेस या टिंगलिंग सेंसेशन देखने को मिल सकते हैं। तो श्योर सी बात है कि नमनेस या फिर टिंगलिंग सेंसेशन जो है वो देखने को मिल सकते हैं। तो ऑप्शन बी जो है वो इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। बाकी जो सारे सिम्टम्स हैं वो सभी एनीमिया में देखने को मिलते हैं, चाहे वो किसी भी टाइप का किसी की भी डेफिशिएंसी से एनीमिया हुआ हो, सब में देखने को मिलते हैं, A C D. The chart of a client with schizophrenia state that the client has perseveration, the nurse can expect the client to, कि जो है नर्सिंग चार्ट जो है एक सिजोफ्रेनिया वाले पेशेंट का, वो ये बता रहा है कि पेशेंट में परसिवरेशन है, ठीक है। The nurse can expect the client to, तो नर्स इसको समझ के और पेशेंट में क्या एक्सपेक्ट करेगी कि नर्स में क्या जो है पेशेंट में क्या देखने को मिलेगा, क्या एक्सपेक्ट करेगी एक nurse. Speaking using words that rhyme, कि पेशेंट जो है वो राइम वाले वर्ड जो है वो बोलता हुआ मिलेगा, और राइम वाले अगर वर्ड जो अगर वो बोलता हुआ मिलता है तो उसको हम कहते हैं क्लैंग एसोसिएशन।
उसको हम कहते हैं क्लैंग एसोसिएशन, राइमिंग, जैसे कि कट, पट, चट, ठीक है, धट, मीन्स राइम होगी, राइमिंग होगी, ठीक है, जैसे खाया पिया गया गाया जो भी है, ठीक है, बट राइमिंग जो है मीन्स उनका जो लास्ट का जो वर्ड है वो देखने को मिलेगा, उसको हम कहते हैं क्लैंग एसोसिएशन या जो है, चलो say the same thing over and over, कि एक ही चीज जो है उसको वो बार बार जो है वो कहे, वो कहलाता है परसीवरेशन। ये कहलाता है परसीवरेशन। एक ही शब्द जो है वो क्या कहे, बार बार कहे। Include irrelevant detail in the conservation या क्या मतलब कन्वर्जेशन, ठीक है, कि जो है फालतू की डिटेल कन्वर्जेशन में डालना, और फालतू की डिटेल कन्वर्जेशन में डालना वो होता है सरकमस्टांशियलिटी, वो होता है सरकमस्टांशियलिटी या फिर टेंडेंशियलिटी। दोनों ही जो हैं वो फालतू की बातें हैं, जहां पे जो है पेशेंट यहां से स्टार्ट करता है, घूमता है घूमता है घूमता है घूमता है घूमता है, कई बार तो जो है घूम के लास्ट वाले में आ जाता है, जिसको कि तो हम कहते हैं क्या सरकमस्टांशियलिटी, और कई बार जो है वो वापस ही नहीं आ पाता, ठीक है, घूमता ही घूमता रहता है, फ्लाइट ऑफ आइडिया उसमें प्रेजेंट रहते हैं, इस वजह से जो है वो आइडिया टू आइडिया ही मूव करता है, मीन्स फालतू की बातें बीच में घुसेड़ देता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन सही नहीं है, ऑप्शन ए जो है वो सही नहीं है, ऑप्शन बी जो है वो सही है क्योंकि मैं बता चुका हूं ऑलरेडी, बट फिर भी ऑप्शन डी देखते हैं। Make up new words with the new meaning, कि नए मीनिंग के साथ में नए वर्ड बना लेना कहलाता है नियोलॉगिज्म, वो कहलाता है क्या, नियोलॉगिज्म, ठीक है। Which early morning activity help to reduce the symptom associated with rheumatoid arthritis, कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस में अर्ली मॉर्निंग जो है ऐसी कौन सी एक्टिविटी होगी, ऐसी कौन सी एक्टिविटी होगी जो कि सिम्टम्स को जो है थोड़ा रिड्यूस करे, कम करे। सुबह सुबह जो है उस पेशेंट को कोल्ड शॉवर लेना चाहिए। कोल्ड शॉवर लेना चाहिए क्या? अरे देखो आर्थराइटिस का पेशेंट है, जॉइंट स्टिफनेस देखने को मिलती है, हॉट शॉवर लेगा तो उसको रिलीफ रहेगा, हॉट शॉवर लेगा तो रिलीफ रहेगा, बट कोल्ड शॉवर जो है वो रिलीफ नहीं, उल्टा स्टिफनेस कोज करेगा, ये नहीं देंगे। पोलीमेट्राइटिस मीन्स ऐसी एक्टिविटी जहां पर कंप्लीट बॉडी जो है वो काम में आती हो, ठीक है, ये भी जो है वो हम काम में नहीं लेंगे। रनिंग इन द पार्क, अरे उसको हो रखा है जो आर्थराइटिस और आप कह रहे हो उसको दौड़ने के लिए, ये ऑप्शन जो है वो भी ठीक नहीं है।
Using wide gripped utensil during the breakfast, कि जब वो ब्रेकफास्ट करे तो वाइड ग्रिप वाले यूटेंसिल जो हैं, मीन्स बड़ा जो है यूटेंसिल जो है वो काम में ले, ताकि उसकी जो है थोड़ी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज हो जाए, ताकि स्टिफनिंग जो है जॉइंट्स की जो है वो थोड़ी कम हो जाए। ठीक है, स्टिफनेस जो है जॉइंट्स की वो थोड़ी कम हो जाए। तो ये ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। ठीक है, ये ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर है, ऑप्शन सी। एक घंटे और पंद्रह मिनट की क्लास हो गई है।